Hello guys, welcome back to my new channel ALIVE VLOGER. और मेरा और एक न्यू वीडियो में आप सबको स्वागत है। और आज बना रही हूँ चाउमीन। हो हो, देखो चाउमीन बनाने के लिए चाउमीन ले लिया और आलू लंबा लंबा करके ले लिया और दो अंडा ले लिया, प्याज, मिर्ची और जो चाउमीन चाउमीन का मसाला है वो ले लिया। देखो चाउमीन को उबालने के लिए इधर मैंने पानी चढ़ा दिया गर्म होने के लिए और इधर कढ़ाई बैठा दिया। कढ़ाई बैठा के तेल डाल दिया मैंने गर्म होने के लिए। तेल गर्म होने के बाद जो आलू मैंने लंबा लंबा करके काट के रखा था वो मैंने साथ में आलू भी डाल दिया। आलू डालने के बाद थोड़ा नमक और थोड़ा हल्दी डाल दिया और उसके बाद थोड़ा ढक के रख दिया। और इधर पानी गर्म हो गया, उबाल आना शुरू हो गया। उसके बाद जो चाउमीन है पैकेट में वो मैंने डाल दिया उबालने के लिए। ज़्यादा नहीं, दो मिनट रखोगे तो हो जाएगी, नहीं तो ऐसे अच्छे से नहीं पकेगा। दो मिनट के बाद देखो एक बर्तन मैंने ले लिया, पानी छोड़ के और दूसरा बर्तन में ले लिया। और उसके बाद जो आलू फ्राई किया था उसके साथ प्याज और जो हरा मिर्ची है वो उसे मैंने साथ में कट के दे दिया। प्याज थोड़ा ज़्यादा देना, बहुत टेस्टी होगा। और देखो दस मिनट मैंने ढक के रखा था और इधर फ्राई हो गया। उसके बाद जो अंडा है, और अंडा जो है वो मेरा घर का अंडा है, देसी अंडा देखो। और अंडा जो है वो मैंने साथ में दे रहा हूँ। और मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो, तो ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखो दोनों अंडा मैंने साथ में दे दिया और जो एक साथ में मिक्स्ड कर लिया, आलू प्याज मिर्ची सब एक साथ में मिक्स्ड कर लिया। थोड़ा मैंने पाँच मिनट इसके साथ फ्राई किया। फ्राई करने के बाद देखो ऐसा हो गया। उसके बाद जो चाउमीन मैंने उबाल के रखा था वो थोड़ा थोड़ा करके डाल दिया। और मेरा किचन का वीडियो आप सब लोगों को अच्छा लगता है तो ज़रूर ऐसे बना के ट्राई कर सकते हो। और देखो चाउमीन दे दिया इधर मैंने। चाउमीन देने के बाद पूरा सबके साथ एक मिक्स कर लिया दो मिनट। और ज़्यादा नहीं फ्राई करना है, ज़्यादा फ्राई करने से ऐसे थोड़ा हार्ड हो जाते हैं। और दो मिनट फ्राई करोगे तो इतना सॉफ्ट सॉफ्ट रख रहेगा। देखो मिक्स्ड कर लिया अच्छे से। और मिक्स करने के बाद नज़ारा कुछ ऐसा है। और उसके बाद आप इसके साथ चिली सॉस भी दे सकते हो और सोया सॉस भी दे सकते हो। और देखो मेरा फाइनल लुक रेडी हो गया, मेरा tasty tasty chowmein. Bye bye, फिर मिलेंगे और एक न्यू वीडियो के साथ। Thanks for watching.